बड़ी खबर के साथ करते हैं। यूपी में गाय के लिए दारू पर टैक्स। जी हां, विदेशी मदिरा पर एक से तीन रुपए प्रति बोतल टैक्स। देश में निर्मित शराब बियर पर दो रुपए तक टैक्स। होटल में शराब पर दस रुपए प्रति बोतल टैक्स। होटल में बियर पीने पर पांच रुपए प्रति बोतल टैक्स। गायों के लिए एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए वसूलने का लक्ष्य है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। गायों के लिए एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए वसूलने का लक्ष्य है और अब होटल में शराब पर दस रुपए प्रति बोतल टैक्स लगेगा। विदेशी मदिरा पर एक से तीन रुपए प्रति बोतल टैक्स, तो गाय के लिए अब दारू पर टैक्स। जी हां, देश में निर्मित शराब बियर पर दो रुपए तक टैक्स। होटल में शराब पर दस रुपए प्रति बोतल टैक्स। होटल में बियर पीने पर पांच रुपए प्रति बोतल टैक्स। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। यूपी में गाय के लिए अब दारू पर टैक्स लगेंगे। गायों के लिए करीब एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए वसूलने का लक्ष्य है। और हमारे साथ सीधे हमारे ब्यूरो चीफ वीरेंद्र सिंह जुड़ गए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ। वीरेंद्र जी, जिस प्रकार से गायों के लिए एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए जुगाड़ने थे, क्या लगता है उसके लिए यही रास्ता बचा था योगी सरकार के पास?
देखिए, शराब uttar Pradesh में पीना महंगा होने जा रहा है, लेकिन ये महंगाई बढ़ने के पीछे एक सामाजिक कारण है, जिसमें गायों की संरक्षा, सुरक्षा, उनके लिए गौशाला बनाना, भरण पोषण करना, जो छुट्टा पशु हैं, निराश्रित पशु हैं, जिनकी वजह से बहुत सारी समस्याएं लोगों के खेत चर जा रहे हैं, बुंदेलखंड से लेके पश्चिमी uttar Pradesh और पूर्वांचल तक लोग परेशान हैं, उनके लिए योगी सरकार ने एक फार्मूला निकाला है, चूंकि लोग दारू पीने से बाज नहीं आएंगे, इसलिए दारू पर टैक्स लगा दिया जाए।
जी। जी। जी।
और होटल और रेस्टोरेंट में अगर आप शराब पीते हैं तो प्रति बोतल आपको दस रुपया अतिरिक्त देना होगा, और बियर पीते हैं तो पाँच रुपया।
जी।
और अगर आप सीधे दुकान से खरीद के पीते हैं तो देसी मदिरा पे दो रुपए तक और विदेशी बियर या दारू पर एक से तीन रुपए तक टैक्स लगाया गया है।
हम्म। जी।
तो एक सौ पैंसठ करोड़ रुपया सरकार वसूलना चाहती है, जिससे कि निराश्रित पशुओं के लिए गौशाला बन सके, उनके लिए चारे की व्यवस्था हो, और जो इधर उधर छुट्टा घूम घूम कर लोगों के खेत चल रहे हैं उससे बचा जा सके।
जी। हम्म। जी। जी।
तो देखिए, शराब से किसी का भला नहीं हुआ है, लेकिन पहली बार इस सरकार ने शराब को एक भलाई के कार्य के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की है।
जी। हम्म।
आज कैबिनेट में ये डिसीजन हो गया है, तो आज से ये व्यवस्था लागू हो गई है।
जी। जी बिल्कुल।
जी
वीरेंद्र जी, कहीं ना कहीं व्यवस्था तो जरूर लागू हो गई है, लेकिन सवाल अहम यही है, इससे पहले भी कई बार गायों के लिए कई कदम उठाए गए हैं। जैसे तीन तारीख को एक निर्देश जारी किया गया कि सभी गायों को जो भी सड़क पर हैं आवारा पशु उन्हें पहुंचाए जगह पर, वो तो अभी तक लागू होता दिख नहीं रहा। अब जिस प्रकार की रणनीति योगी सरकार ने अपनाई, क्या लगता है कितना कारगर साबित होगा वीरेंद्र जी?
देखिए, सरकार की एक कोशिश है, चूंकि जो छुट्टा पशु है, निराश्रित पशु है, आवारा पशु हैं, ये बहुत बड़ी समस्या बने हुए हैं ग्रामीण इलाकों में किसानों के खेतों के लिए।
जी
सरकार के पास ये बात आई तो सरकार ने कहा कि जिला अधिकारी और नगर निगम मिलके ये काम करें।
जी।
लेकिन देखिए, एक बार आप उनको अगर गौशाला पहुंचा दें तो फिर लेकिन वहां उनके रहने के, खाने के और उनके चारे का इंतजाम भी तो करना होगा।
जी।
ये उसी पैसे से जानवर एक बार गौशाला में आ जाए, उसके बाद उसको लंबे समय तक वहां रोकने के लिए संसाधन चाहिए होंगे, पैसे चाहिए होंगे, तो उसके लिए यह व्यवस्था की है सरकार ने, ये उसी क्रम में है।
हम्म जी।
तो कैबिनेट का फैसला है, स्वागत योग्य है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद वीरेंद्र जी इन तमाम जानकारियों के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो यूपी कैबिनेट की अहम बैठक सीएम योगी की अध्यक्षता।